हेलो एवरीबॉडी, कैसे आप सभी? उम्मीद कर रहा हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपका वापस से स्वागत करता हूँ जेपीजी सीरीज में। मैं हूँ Arpit Nehma from favourite learning platform, जहाँ पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub.com। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं HaloAlkanes And HaloArenes के बारे में, ठीक है। काफ़ी इजी सा है, ठीक है। आपको कुछ प्रॉपर जो चीज़ें हैं वो समझ लेना है, रिएजेंट को याद रख लेना है, आगे आपको कहीं पे भी कभी भी दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। तो चलो बिना कुछ देरी करे स्टार्ट करते हैं। देखो अब अपन को करना क्या है, अपन ने हाइड्रोकार्बन खत्म कर दिया, ठीक है। अगर मैं हाइड्रोकार्बन के एक हाइड्रोजन को हटा के हैलोजन जोड़ देता हूं तो वहीं पर मुझे अल्काइल हैलाइड देखने को मिलता है। चलो अपन समझते हैं। सबसे पहले देखो क्या लिखा हुआ है, A halogen atom covalently bonded to an to an sp3 hybridized carbon atom are named haloalkanes और in the common system of nomenclature alkyl halide जिसको बोला जाता है, ठीक है। The general symbol of this this this, चलो वो मैं तो आपको सब बता दूंगा। अब देखो यहाँ पे अपन को समझना क्या है। अगर मैं लिख रहा हूं आर और एक्स, ऐसा आर और एक्स, हम सबको पता है आर क्या होता है आपका, आर होता है आपका अल्काइल, इसको बोलते हैं अल्काइल, ठीक है। जैसे कि मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, ये सब, ठीक है। मतलब कि अगर एक कार्बन की चेन होगी तो इथाइल हो जाएगा, अगर दो की चेन होगी तो क्या हो जाएगा आपका, इथाइल हो जाएगा। तो ये सब, ठीक है, कार्बन की चेन मतलब अल्काइल। ये क्या है हमारा, ये एक्स किसको बताते हैं अपन, हैलाइड को, ये होता है हैलाइड। अब अगर ये बना कैसे होगा, ध्यान से देखना, मेरे पास है सी एच फोर ऐसा, ठीक है। सी एच फोर को मैं थोड़ा ओपन करके लिखना चाहूं तो कैसे लिखूंगा, देखो ऐसे लिखूंगा, कार्बन, यहां पर एक हाइड्रोजन होगा, ये हाइड्रोजन, यहां हाइड्रोजन और यहां हाइड्रोजन होगा, ठीक है। अभी तक तो कुछ गलत नहीं है, चलो अभी भी कोई गलत नहीं होगा। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, ये वाले हाइड्रोजन को मैं यहां से रिमूव कर दूं, ठीक है, और हैलोजन को मैं यहां पे ऐड कर दूं इस वाले कार्बन पे, ठीक है। तो देखो फॉर्मेशन किसका होगा, यहां से क्या हुआ, एक हाइड्रोजन नॉर्मल, एक हाइड्रोजन नॉर्मल, एक हाइड्रोजन नॉर्मल, ये वाला रिमूव हो गया, हैलोजन जुड़ गया। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं ना, सी एच थ्री, ये हो गया सी तीन एच थ्री और यहाँ पे एक एक्स, तो इसको क्या बोल सकता हूं मैं, मिथाइल हैलाइड, मिथाइल हैलाइड, ठीक है। हैलाइड क्यों बोला, क्लोरीन होता तो क्लोराइड बोलता, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, मिथाइल हैलाइड, क्लियर है, ठीक है। तो ये आपका एक प्रिपरेशन, प्रिपरेशन कह रहा हूं, ये आपका क्या होता है, अल्काइल हैलाइड के बारे में। अब हम सभी जानते हैं कि अगर मुझे हाइब्रिडाइजेशन की बात करनी है, जैसे कि अगर मैं बात करूं C H two double bond C H two, ये क्या है आपका अल्कीन है। अगर मैं आपसे पूछता हूं कि इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालो तो वो क्या होगा भाई, जल्दी बताओ वो क्या होगा, इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, जितने नंबर ऑफ एटम अटैच्ड है उतना और माइनस वन, तो कितने अटैच है, दो हाइड्रोजन अटैच है और एक कार्बन अटैच है, तो थ्री माइनस वन मतलब कितना हो गया, एस पी टू हो गया। तो ये तो हो गया अल्कीन के बारे में, ठीक है। हम पढ़ क्या रहे हैं अपना अल्काइल हैलाइड। अब यहाँ पे अगर मैं ऐसा लिख दूं कि C H four C H three है और यहाँ पर एक हैलोजन जुड़ा हुआ है, ऐसा कोई हेलोजन है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि बताओ इस वाले कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, तो आप क्या बोलोगे, कितने अटैच है इससे, चार एटम अटैच है, तीन हाइड्रोजन है, एक हेलोजन है, तो माइनस वन कर दो तो कितना जाएगा, थ्री। तो ये वाला जो कार्बन है ये क्या है, S P three hybridise, S P three hybridise. तो अब देखो इसका डेफिनेशन क्या हो जाता है कि अगर मैं हाइड्रोकार्बन के एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देता हूं हेलोजन के साथ और वो हाइड्रोकार्बन sp3 hybridise होता है तो उसको अपन क्या बोलते हैं, अल्काइल हैलाइड बोलते हैं। क्लियर है ना यहां तक? ठीक है, तो ये सब चीज होती है। अब एक्स क्या क्या हो सकता है, एक्स यहां पे हो सकता है आपका फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आपका आयोडीन, ठीक है, और आपका आखिरी वाला वो, लेकिन वो ज्यादातर ऐड नहीं होता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे भी नहीं लिखा हुआ है। क्लियर है, समझ में आ गया ना इतना? चलो इतना लिखो, लिखो नहीं अपन सीधे आगे ही चलते रहते हैं ना। तो यहां तक तो अपना एकदम क्लियर है मामला। अब आगे चलते हैं, आगे क्या होता है, अगर हेलोजन है वो तो कहीं पे भी अटैच हो सकता है ना, जैसे कि अगर मैं बात कर रहा हूं सी एच फोर के बारे में, ये क्या है आपका अल्केन है, ये है आपका अल्केन, ठीक है। अगर इस पे आके ऐड होता है तो उसको क्या बोलता है, हेलोजन का हेलो उठाओ, ये हेलो उठाओ, ये वाला हेलो, तो मैं इसको हाईलाइट कर देता हूं, आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से, ठीक है। तो देखो हेलोजन का ये हेलो उठाया, ये वाला हेलो फिर उठाया, ये हेलो उठाया और ये हेलो उठाया, हेलोजन और किससे जोड़ रहे हैं आप, अल्केन से, तो इसको क्या बोलते हैं टोटल, इसको बोल देते हैं हेलो अल्केन। क्या बोलते हैं हम इनको, इनको बोलते हैं अपन HaloAlkane, HaloAlkane, और कॉमन सिस्टम में उनको बोला जाता है अल्काइल हैलाइड। क्या बोलते हैं उनको, अल्काइल हैलाइड। तो यहां पे मैं जोड़ दे रहा हूं सी एच थ्री एक एक्स एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक। अब अगर मान लो हल्कीन है, अल्कीन है, तो क्या होगा, देखो ऐसा होगा, अल्कीन को मैं ऐसे लिख सकता हूं C H two double bond C H two, पहला मेंबर यही होता है इसका, इसको क्या बोलते हैं, अल्कीन बोलते हैं। और अल्कीन के एक हाइड्रोजन को हटा के मैं क्या करता हूं, यहां पे हेलोजन जोड़ देता हूं, डबल बॉन्ड मत तोड़ देना, ठीक है, इसको जोड़ दिया मैंने, तो इसको क्या बोलते हैं, हेलो अल्कीन, इसको बोला जाता है HaloAlkene, HaloAlkene. और कॉमन सिस्टम में बोलते हैं उसको अल्किनाइल हैलाइड, वाई एल लग गया, अल्किनाइल हैलाइड, क्यों, एक, एक उससे हट रहा है ना, एक इससे हट रहा है ना हाइड्रोजन, इसकी वैलेंसी से हट रहा है। जब भी वैलेंसी हटती है, जैसे कि अगर मान लो आपका सी एच फोर था, ये वाला सी एच फोर से एक हाइड्रोजन हट जाएगा तो सी एच थ्री बचेगा, इसको क्या बोलूंगा, मिथाइल, तो इसको क्या बोलेंगे, अल्काइल। सेम ऐसे अगर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मान लो एक वैलेंसी हट रही है तो क्या बनेगा, C H two double C H बचेगा, एक वैलेंसी खाली, तो इसको क्या बोलूंगा, अल्किनाइल। अल्कीन तो है, वाई एल लग जाएगा, बस वाई एल लग जाता है जब भी एक वैलेंसी खाली होती, तो ये याद रखना, ठीक है। पूरी सीरीज होती है अल्काइल नाम से, एक वैलेंसी खाली जिस भी सीरीज में उसका नाम हो जाता है आपका वाई एल लग जाता है उसके साथ। क्लियर है? चलो अब इसकी बात करो। अब है आपका अल्कीन, अल्काइन मतलब ट्रिपल बॉन्ड, यहां इसको क्या बोलते हैं अपन, अल्काइन बोलते हैं। इसका एक एक क्या करना है, हाइड्रोजन एक ही है इसके पास, C H triple bond C H, और यहां पर ऐसा, तो ये क्या हो जाएगा, हेलो अल्काइन। इसको बोलेंगे अपन हेलो अल्काइन। क्लियर है, समझ गए। अब यहां पे देखो जो इंपॉर्टेंट है, एक ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा और एक ये इंपॉर्टेंट है। अब अगर हेलोजन से जुड़ रहा है बेंजीन, ठीक है, बेंजीन कैसा दिखता है भाई, हमारा बेंजीन ऐसा दिखता है जिसको अपन सी सिक्स एच सिक्स बोलते हैं, जो मैंने आपको कराया हुआ है। हर बेंजीन के पास एक एक हाइड्रोजन होता है, यहां पर भी हाइड्रोजन होगा, ये हाइड्रोजन होगा, ये हाइड्रोजन होगा, यहां हाइड्रोजन होगा और यहां हाइड्रोजन होगा। जब इसका एडिशन मैं एक हाइड्रोजन से करा दे रहा हूं, देखो कैसा ऐसा क्या हो गया, ये डबल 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 है ना, एक हाइड्रोजन ये वाला जो है वो चला गया बाहर, मान लो ये चला गया बाहर, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे, बेंजाइल हो गया ना, ये वैलेंसी खाली हो गई इसकी भी, तो ये क्या हो गया, बेंजाइल हो गया। तो इसको नॉर्मल क्या बोलेंगे अपन, हेलो अरीन्स। ये किस में आते हैं, अरीन्स में आते हैं, ठीक है। कॉमन सिस्टम में आ जाएगा आपका बेंजाइल हैलाइड। क्लियर है, ये तो एकदम बेसिक सा है। चलो अब थोड़ा सा और टाइप ऑफ हैलाइड के बारे में समझते हैं। टाइप ऑफ हैलाइड क्या है, number of halogen atom attach to a carbon. अब कितने नंबर एक कार्बन दो कार्बन से जुड़े हुए हैं हेलोजन के, उनके बारे में अपन को जानना है। अब थोड़ा सा चिल है, ध्यान से देखो। पहला है प्राइमरी हैलाइड, नाम से समझ में आ रहा है। अगर एक हेलोजन फॉर प्राइमरी हैलाइड, एक halogen, one halogen attached to that carbon atom which is attached to a single carbon है, सिंगल कार्बन। समझ में नहीं आया होगा, समझाता हूं, ध्यान से देखो। अगर कि आपके पास ऐसा प्रेजेंट है C H three single C H two और यहां पर है आपके पास एक हेलोजन, एक हेलोजन, ठीक है, देखना अब ये वाला हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये वाला हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो एक सिंगल कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, वो एक सिंगल कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलूंगा मैं प्राइमरी हैलाइड, इसका नाम हो जाएगा प्राइमरी हैलाइड। टोटली डिपेंड करता है ये वाला कार्बन कितने नंबर ऑफ उससे जुड़ा हुआ है, ठीक है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। चलो अब आगे समझते हैं सेकेंड एग्जाम्पल। अब अगर यहां पे क्या है, एक ही हेलोजन हो, one halogen attach to that carbon, that carbon which is substituted by, which is ऐसे बोलना, which is attached by, which is attached by टू कार्बन एटम या फिर टू मिथाइल ग्रुप, कुछ भी, टू कार्बन एटम। एग्जाम्पल से समझते हैं, देखो यहाँ पे ऐसा एक मेरे पास ये प्रेजेंट है सी एच थ्री, ये कार्बन है, यहाँ पर एक हेलोजन ले लो, ये हेलोजन है, यहाँ पर सी एच थ्री है और एक हाइड्रोजन है। तो अगर मैं ये देखूं, ये वाला जो हेलोजन आपको दिख रहा है वो उस कार्बन से जुड़ा हुआ है, वो उस कार्बन से जुड़ा हुआ है जिससे दो अलग-अलग कार्बन जुड़े हैं। देखो दो अलग-अलग कार्बन या फिर दो कार्बन सेम जुड़े हुए हैं। तो बस यहाँ पे क्या हो रहा है, halogen attach to that carbon atom that, जो कि कार्बन एटम किससे जुड़ा हुआ है, दो अलग कार्बन से जुड़ा हुआ है। तो इसको क्या बोलते हैं अपन, बिल्कुल सही, इसको बोलते हैं अपन सेकेंडरी हैलाइड, सेकेंडरी हैलाइड, ठीक है। सिमिलरली अगर मान लो एक और हेलोजन एटम है, लेकिन अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, एक और हेलोजन एटम है, ठीक है, वो जुड़ा हुआ है एक हेलोजन एटम, वो जुड़ा हुआ है कार्बन से जिससे तीन कार्बन एटम जुड़े हुए हैं, तीन कार्बन एटम अटैच्ड हैं। तो देखो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा आपको, ये देखो C H three single C यहां पे जुड़ा हुआ है हेलोजन। तो अब हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है तीन अलग कार्बन से जोड़ दो, देखो ऐसा दिख रहा है आपको, ये तीन अलग अलग कार्बन है, इससे जुड़ा ना हेलोजन, तो ये अलग है, ये भी अलग है और ये भी अलग है। तो इसको क्या <clears throat> इसको क्या बोलेंगे, टर्शरी हैलाइड। इसका नाम हो जाएगा आपके पास टर्शरी हैलाइड। ओके, इसको बोलते हैं टर्शरी हैलाइड। समझ में आ गया। एक होता है प्राइमरी, तो बगल बगल में लिख लो, एक होता है प्राइमरी कैसा दिखता है, सी एच थ्री एक्स ऐसा दिखता है, ठीक है। एक होता है सेकेंडरी, कैसा दिखता है, सी एक्स, यहां पर एक आर होगा, यहां पर एक आर होगा, आर मतलब कोई भी आपका कार्बन एटम। टर्शरी में क्या होता है, आर सी, ये आर, ये आर और ये वाला एक्स। अब हो सकता है ये जो आर है ये अलग अलग भी हो, हो सकता है सेम भी हो, ठीक है, दोनों हो सकता है, इक्वल भी हो सकता है और not equal भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं, ठीक है। हो सकता है यहाँ पे एक चैन हो, यहाँ पे दो चैन हो, यहाँ पे तीन चैन हो, तो कुछ भी हो सकता है। क्लियर है, ठीक है। तो ऐसा होता है आपका ये टर्शरी, ये आपका सेकेंडरी, ये आपका प्राइमरी। क्लियर है, इजी सा है यार, इसमें क्या अभी क्या ज़्यादा कुछ नहीं आया है, आगे थोड़ा सा आएगा न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल को लेके, ठीक है, अभी तो इतना समझो। क्लियर। चलो अब एक और चीज़ होती है, यहां पर अब बात कर रहे हैं अपन की अगर हेलोजन एटम सब्सटीट्यूटेड है, कितने नंबर ऑफ हेलोजन एटम जुड़े हुए हैं कार्बन के ऊपर, ठीक है, तो उसके ऊपर भी डिपेंडेंट होता है। चलो अब इसको समझते हैं। अब अगर मोनोहेलाइड है, मोनोहेलाइड से समझ में आ रहा है कि एक ही हेलोजन होगा, जैसे कि एग्जांपल से अगर अपन ने बात करूं ऐसा सी एच थ्री और यहां पर सी एल ऐसा हो, या फिर C H three single C H two या फिर ऐसा हो, ठीक है, या फिर इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, देखो C H C L three, लिख सकता हूं? नहीं लिख सकता हूं। यहां पे हैलोजन कितने हैं? तीन है, ठीक है, इसलिए ऐसा नहीं लिख सकता हूं। तो ये क्या हो जाएगा अपना, ये गलत हो जाएगा। मतलब कि हैलोजन एटम सिर्फ एक ही हैलोजन एटम हो पूरे कंपाउंड में, तो उसको क्या बोलूंगा मैं? उसको बोलूंगा मैं मोनोहैलाइड। उसको क्या बोलूंगा? मोनोहैलाइड। नाम क्या हो जाएगा इसका बताओ? इसको मैं बोल सकता हूं क्या है ये? क्लोरोमीथेन, क्लोरोमीथेन, क्लोरोमीथेन। इसका नाम क्या हो जाएगा? देखो इसका नाम हो जाएगा क्लोरोइथेन, क्लोरोइथेन, ठीक है। डाईहैलाइड के बारे में देखो अब, डाईहैलाइड कैसा है? ऐसा देखो आपको C H C L two, C H two C L two, ऐसा भी देख सकता है, या फिर ऐसा देख सकता है। देखो कार्बन, यहां कार्बन हो, यहां पे भी एक कार्बन है मान के चलो, तो यहां से जुड़ा है सी एल और यहां पे जुड़ा है सी एल। सी एल क्या है? एक हैलोजन है, इसलिए सी एल लेके चल रहा हूं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? सी एच थ्री, ये हो जाएगा सी एच थ्री। ये भी क्या है आपके पास? ये भी तो आपका सेम ही है, ये भी तो डाईहैलाइड है। एक और ऐसा हो सकता है, देखो सी एच थ्री, ये कार्बन, ये कार्बन, यहां पर आपका क्या है? यहां पे सी एल जुड़ा है, ये सी एल जुड़ा हुआ है, यहां पर एक हाइड्रोजन है, यहां पर एक हाइड्रोजन है, यहां पर एक हाइड्रोजन है। अब आप बोलोगे सर दोनों ही डाईहैलाइड हैं, लेकिन नाम अलग अलग होंगे, याद रखना ये बात, ठीक है। देखो दोनों में क्या है? दो कार्बन जुड़े हुए हैं, दोनों में दो कार्बन जुड़े हुए हैं, एक ये सॉरी क्लोरीन जुड़े हुए हैं, हैलोजन, ऐसा, ठीक है। अब फर्क क्या आ रहा है? देखो फर्क बस ये आ रहा है कि यहां पर आपको ये वाले कार्बन में, ये वाले कंपाउंड में एक ही कार्बन के ऊपर क्या है? दो क्लोरीन है, एक ही कार्बन के ऊपर दो क्लोरीन है, तो इसको क्या बोलते थे? जेमिनल हैलाइड। इसका नाम क्या हो जाएगा? जेमिनल, पढ़ा हुआ है पिछली में, जेमिनल हैलाइड्स। आईयूपैक नेम बताओ क्या होगा? देखो वन टू थ्री, तो इसको मैं लिख सकता हूं ऐसा two comma two dichloro propane, सही है, डाइक्लोरोप्रोपेन। इसका नाम क्या होगा? देखो डाइक्लोरोमीथेन, इसको बोल सकता हूं मैं डाइक्लोरोमीथेन। अब इसका नाम क्या होगा? देखो इसका नाम हो जाएगा वन टू और ये थ्री, तो ये हो जाएगा वन टू, ठीक है, वन टू डाइक्लो, डाइक्लोरो प्रोपेन। सब सेम है, बस यहाँ पे टू टू डाइक्लोरो है, यहाँ पे क्या है? वन टू डाइक्लोरो है। देखो नंबर बस अलग है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते थे अपन, जिसमें अगल बगल हाई आपके हैलोजन जुड़े हुए हैं, फंक्शनल ग्रुप जुड़े हैं, इसको बोलते थे विसिनल, विसिनल हैलाइड। इससे अल्कीन की प्रिपरेशन कैसे करते थे, रिएजेंट का नाम क्या था वो आप मुझे बता दो जल्दी से, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट देखो आपका नेक्स्ट है आपके पास ट्राई हैलाइड, कैसा देखेगा? अरे अभी तो बताया, देखो ऐसे ये हो सकता है C H C L three, ऐसा, मतलब कैसा देखेगा? कार्बन, यहां पर सी एल होगा, ये सी एल होगा, यहां पर भी सी एल होगा, यहां हाइड्रोजन होगा, ठीक है। या फिर C H B R three, या फिर सी एच आई थ्री, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या हैं, इन सबको बोलते हैं हैलोफॉर्म, हैलोफॉर्म। ओके, सबको नाम पता है ये क्या है, सबसे फेमस है ये वाला रिएजेंट, इसको बोलते हैं क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म। ये क्या हो जाएगा, आयोडोफॉर्म। आगे पढ़ोगे इसके लिए एक टेस्ट भी होता है, आयोडोफॉर्म। ये क्लोरोफॉर्म, ये आयोडोफॉर्म, ठीक है। अब बात करते हैं टेट्रा की, मतलब यहाँ पे क्या है, देखो चार सब्स्टिट्यूटेड हैलोजन है, तो ठीक है, चार सब्स्टिट्यूशन हैलाइड है, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं आपका ट्राई, तीन है तो ट्राई बोलते हैं, चार में क्या हो जाएगा टेट्रा। देखो यहाँ पे ऐसा सी एल, ये सी एल, बीच में कार्बन, ये सी एल और ये सी एल, तो ये वाला कार्बन चार अलग से जोड़ा है, तो इसको क्या बोलते हैं, टेट्राक्लोरो, टेट्राक्लोरोमीथेन। क्या होता है ये आपका C C L four, C C L four tetrachloromethane, यही होता है ना आपका, और क्या ही होगा। समझ में आ गया इतना, बस इतना ऐसे समझना है और ज़्यादा नहीं समझना है। यही आपका सब्स्टिट्यूशन होता है, आपने प्राइमरी सेकेंडरी देखा और इनको ही बोलते हैं, ठीक है। अब भूल मत जाना कि अगर किसी ने बोलेगा डायहैलाइड क्या होता है, डायहैलाइड में वो जेमिनल और विसिनल में फंसा सकता है, तो यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। आपसे मैंने पूछा था कि विसिनल डायहैलाइड से मुझे अल्कीन कैसे बनेगी, तो आपको प्रिपरेशन मुझे कमेंट में बतानी। क्लियर है? चलो इतना लिखो, फिर थोड़ा और आगे चलते हैं। अब यहाँ से कहानी चालू होती है आपकी, और यहाँ पे अपन को समझना है कि नेचर ऑफ बॉन्ड, कौन कौन सा बॉन्ड अल्काइल हैलाइड के बीच में जो बॉन्ड बन रहा है उसका नेचर के बारे में, ठीक है। क्या है, आर और एक्स, यही होता है। आर क्या है मेरा, सबको पता है यार, अब तो ये इसको बोलते हैं अल्काइल, ये हो गया मेरा अल्काइल, ये हो गया मेरा हैलाइड, ठीक है। बीच में क्या हो रहा है आपकी कोवेलेंट बॉन्डिंग, कोवेलेंट बॉन्डिंग, सही है, है ना, अरे बहुत अच्छे। अब जरा यहाँ पे एलिमेंट्स के बारे में बताओ, आर का मतलब क्या है, कार्बन ही होगा ना, आर का मतलब कार्बन ही है, ठीक है। तो ये भी लिख सकता हूं मैं कि यहाँ पे सी और एक्स बॉन्ड, यहाँ पर सी हो और एक्स बॉन्ड, बात सेम है, बात तो सेम ही है, आर मतलब अपना कार्बन होता है। चलो तो अब यहाँ पे अगर मैं थोड़ा एलिमेंट को कंपेयर करूं, ठीक है, एक साइड है मेरा हेलोजन, दमदार एलिमेंट, ठीक है, एक साइड है मेरा हेलोजन, ठीक है, और यहां पर वर्सेस में चल रहा है आपका कार्बन, कार्बन वर्सेस आपका हेलोजन चल रहा है, ठीक है। आप चलो जरा इनकी युद्ध करा दो, तो हम सभी जानते हैं कार्बन का नेचर, सबसे मैंने पूछा पुलिस कंप्लेन हो गई इन दोनों के खिलाफ, ठीक है। तो यहां पर जैसे ही तहकीकात पहुंची तो लोगों ने बोला कार्बन भैया बहुत पॉजिटिव है, पॉजिटिव एलिमेंट है ये, ठीक है। कंपेयर किससे करा जा रहा था, इससे, इसके कंपैरिजन में कार्बन बहुत पॉजिटिव है, और हेलोजन क्या था सर, वो विलन है, काफी नेगेटिव है, नेगेटिव एलिमेंट है, तो उनने बोला खराब मतलब कैसा वाला खराब, मारता पीटता है या क्या करता है, खींचा खानी करता है। तो उनने कहा कि हाँ वो खींचातानी बहुत करता है, मतलब कौन सा नेगेटिव है भाई, ये सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है ये, ठीक है। और ये क्या है आपका, इलेक्ट्रोपॉजिटिव है ये, ठीक है। मतलब कि हैलोजन जो है वो काफी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, और अगर ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये क्या करेगा, अपने साइड पुल करेगा इलेक्ट्रॉन क्लाउड को। इलेक्ट्रॉन क्लाउड को क्या करेगा, पुल करेगा अपने साइड, खुद के साइड खींचेगा। कि अब इलेक्ट्रॉन क्लाउड कहां से आया भाई, शेयरिंग करने से बॉन्ड बना था ना, तो जहां पे शेयरिंग करने से बॉन्ड बना, किसकी शेयरिंग करी, इलेक्ट्रॉन की ही शेयरिंग करी ना, तो मतलब इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो है वो ये हैलोजन अपने साइड खींच लेगा, और क्योंकि वो अपने साइड खींच रहा है इसीलिए यहाँ पे क्या होता है, चार्ज का जनरेशन हो जाता है, इसीलिए अपन उसको इलेक्ट्रोनेगेटिव बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि इसने क्या किया, इससे इलेक्ट्रॉन खींचे, किससे, कार्बन से, ठीक है। तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करा था, इलेक्ट्रॉन शेयर किए थे, जैसे ही शेयर किए तो इसने खींच लिए अपने साइड, अपने साइड खींच लिए, और जैसे ही खींच लिए तो यहां पर इन दोनों के ऊपर चार्ज का जनरेशन हो गया, इसके पास कमी हो गई इलेक्ट्रॉन की, इसलिए इसके ऊपर क्या आ गया, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ गया, ठीक है, पार्शियल पॉजिटिव, और इसके पास क्या आ गया, partial negative, partial negative charge आ गया, नेगेटिव चार्ज, ठीक है। ऐसे शो करेंगे अपन, ऐसा बनाओगे और नेगेटिव लगा दोगे। अब ये जो बॉन्ड बना था ये कोई भी दाव पेच पे नहीं बना था, कुछ भी आपका कैसा नहीं बना था कि इसमें कंडीशंस पे ये बॉन्ड नहीं बनाया था, लेकिन रहते रहते कंडीशंस क्रिएट हो गई। तो मतलब स्टार्टिंग में ये अपन समझ रहे थे कि ये जो बॉन्ड होगा ये कौन सा बॉन्ड है, नॉन पोलर बॉन्ड है, नॉन पोलर बॉन्ड है। फिर हैलोजन ने अपनी असलियत बताई, और असलियत बताई तो क्या हो गया, ये जो नॉन पोलर बॉन्ड है ये कन्वर्ट हो गया किसमें, पोलर बॉन्ड में, पोलराइजेशन ऑफ बॉन्ड हो गया, पोलराइजेशन ऑफ बॉन्ड ऑकर्स। समझ में आ गया, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक कहानी से समझाया, अब मैं नॉर्मली समझाऊंगा, ठीक है। यहां पे क्या है, आ, यहां पर क्या हो गया, due to, due to electronegativity, electronegativity को ऐसे लिख रहा हूं, ठीक है। अब देखो यहां पे हुआ क्या, ध्यान से समझना, अब थोड़ा सा अच्छे से बता रहा हूं। कार्बन और हैलोजन इनके बीच में ऐसे बॉन्ड था स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में ऐसा था क्योंकि कार्बन को नहीं पता था कि यार ये कैसा है। अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, ये जो हैलोजन है ये तो दूर जा, मतलब दूर नहीं जा रहा है, हैलोजन इतनी दूर मैं बना रहा हूं, ये जो इलेक्ट्रॉन है अपने साइड पे क्या करेगा, दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन को अपने साइड खींच लेगा, जिसके कारण इसके ऊपर आएगा पार्शियल पॉजिटिव और इसके ऊपर आएगा पार्शियल नेगेटिव। जो इलेक्ट्रॉन खींचता है अपने साइड उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। तो इसके ऊपर ऐसा चार्ज आ जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया। तो इसके ऊपर क्या हो गया, पोलराइजेशन हो गया, मतलब हमारा जो बॉन्ड है अब, अब ये हो गया है पोलर नेचर का। तो अब यहाँ पे रिएक्शंस होती हैं, इसके ही कारण क्या होती है, रिएक्शंस प्रोसीड करती हैं। रीजंस थोड़े बहुत ये भी हैं, ठीक है, समझ में आ गया इतना। अब क्योंकि यहां पर क्या हो गया, चार्ज जनरेट हो गया है, ठीक है, यहां पर चार्ज जनरेट हो गया तो डायपोल मोमेंट की बात आती है। Dipole moment, dipole moment, dipole moment मतलब कि चार्ज में चार्ज कितना है, ठीक है, चार्ज सेपरेशन कितना है, वो क्या बताता है, डायपोल मोमेंट बताता है। अब ये क्या होता है, ठीक है, इसको शो करते हैं किससे, डिबे, यू, आपका म्यू से, और इसकी जो यूनिट होती है, unit of dipole moment is debye, जिसको हम लोग दोबे दोबे कहते थे, डिबे, ठीक है, ऐसा होता है यहाँ पे। अब देखो कब ये बॉन्ड टूटेगा, अब हेलोजन पे भी तो डिपेंड करता है ना, हेलोजन कौन सा जुड़ा हुआ है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, फ्लोरीन है। तो अगर यहां पर फ्लोरीन जुड़ा रहा, ठीक है, तो नम, हेलोजन, हेलोजन, ठीक है, टाइप ऑफ हेलोजन ऐसा। अगर मान लो फ्लोरीन रहा, ठीक है, तो बताओ सी और एफ के बीच में बॉन्डिंग कैसी होगी, सी और Cl के बीच में बॉन्डिंग कैसी होगी, सी और Br के बीच में कैसी होगी, और सी और आई के बीच में कैसी होगी। बॉन्डिंग के बारे में बताओ, नेचर ऑफ बॉन्ड, बॉन्ड कौन सा स्ट्रांग होगा। जाहिर सी बात है इलेक्ट्रोनेगेटिव सबसे ज्यादा कौन है मेरा, फ्लोरीन है, तो फ्लोरीन की और कार्बन के बीच की बॉन्डिंग काफी ज्यादा स्ट्रांग होगी, होगी ना, और उतना ही पोलराइज होगा। सिमिलरली फिर क्लोरीन की होगी, फिर ब्रोमीन की होगी, और फिर आयोडीन की होगी। ऐसा ही होगा, बिल्कुल होगा, ऐसा होना भी चाहिए। क्यों? क्योंकि साइज बहुत छोटी है फ्लोरीन की, साइज छोटी है तो उतने तेजी से क्या होगा, जो उसका न्यूक्लियस है दूसरे के इलेक्ट्रॉन को अपने साइड खींचेगा, ठीक है। साइज बहुत छोटी है जिसके कारण यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ फ्लोरीन बहुत ज्यादा होता है, फिर क्लोरीन आता है, फिर ब्रोमीन आता है, फिर आयोडीन आता है। समझ में आ गया इतना? तो इतनी सी बात क्लियर हो गया ना। तो ये चीजें रीजंस होते हैं, ठीक। चलो अब आपको एनसीईआरटी में एक टेबल भी दी गई है, कुछ यूं आपकी टेबल दिखती है, क्या है ये देखो, यहां पर बॉन्ड है C H three F, bond length कितनी है देखो, C H one one thirty nine, one thirty nine picometre, angstrom में कितना हो जाएगा one point three nine angstrom, ठीक है। यहां पर देखो क्लोरीन की कितनी है one seventy eight, one ninety three और टू वन फोर। तो हमें देखने को मिल रहा है कि जैसे जैसे मैं नीचे जा रहा हूं तो यहां पर क्या हो रहा है, bond length increases, bond length increases, और बढ़नी भी चाहिए थी, क्यों? क्योंकि भैया एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है, बॉन्ड लेंथ तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। और अगर बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी तो यहां पे क्या होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, कम होगी। नीचे जाने पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, कम होती है, ऊपर जाने पे बढ़ती है, ठीक है। तो ये जो एरो है ये ऊपर जा रहा है, इसलिए मैं इसको इंक्रीजेस बता रहा हूं। समझ में आ गया ना क्या बोलना चाह रहा हूं मैं? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नीचे जाने पे कम होगी, कम होगी, क्यों? वैसे भी बॉन्ड लेंथ बढ़ता जा रहा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी, तो ऊपर आने पर, मतलब ऐसा आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन, तो ऊपर आने पे आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है। क्लियर है? ठीक है। अब देखो एंथैल्पी, यहां पे आपको कार्बन और फ्लोरीन के बॉन्ड तोड़ने के लिए 452 किलो जूल पर मोल देना पड़ेगा, वहीं पे इसको 351, 293 और 234, जिसकी बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, ठीक है, तो मतलब बॉन्ड नेचर जो क्या हो गया, थोड़ा वीक हो गया, और अगर वीक हो गया तो यहाँ पे इसको आपको क्या देना पड़ेगा, कम एंथैल्पी देनी पड़ेगी और बॉन्ड टूट जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया। वो है आपका डायपोल मूवमेंट। सबसे ज्यादा किसका है, देखो फिर से अगेन ये वाला डायपोल मूवमेंट सबसे ज्यादा है, ठीक है, ये क्लियर है, ठीक है। वो मैं आपको आगे ही बताऊंगा, समझाते जाऊंगा तो आपको और अच्छे से क्लियर होते जाएगा। समझ में आ गया, ठीक है। चलो इतना लिखो, फिर अपन थोड़ा और आगे चलते हैं। अब आपको अगर थ्योरीज देखनी है तो थ्योरी आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने आप सभी के सब लिख के रखा हुआ है, सिर्फ इसने नोट्स में से आपका काम हो जाएगा। देखो क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा है the C X bond in haloarene is polarized as halogen are more electronegative than carbon. Simple सी बात है, due to the higher electronegativity of halogen it attracts the electron cloud more toward itself and gains slightly negative charge and other, uh, carbon atom slightly positive charge, जो मैंने आपको अभी बताया था। सेकंड है due to the increase in atomic size, increase in atomic size from fluorine to astatine, ठीक है, यहाँ पे क्या है, फ्लोरीन से जा रही है, आप नीचे साइड जाओगे कहां तक, एस्टेटिन तक, ठीक है। The C X bond length in halo, haloarenes increases from fluorine to astatine and bond length stand decrease resulting in decrease bond dissociation enthalpy. मतलब कि छोटा ज़्यादा साइज है ना, साइज छोटा रहेगा, बॉन्ड उतना स्ट्रांग रहेगा, तो आपका जो साइज एंथैल्पी है बॉन्ड तोड़ने की वो ज़्यादा देर देनी पड़ेगी। तो यही लिखा हुआ है यहाँ पे भी। क्लियर है, समझ में आ गया। तो ये था आपका पूरा nature of C X bond के बारे में। अब हम चलते हैं डायरेक्ट Method of Preparation के ऊपर, जो कि आधे से ज़्यादा प्रिपरेशन आपको पता है, लेकिन फिर भी रिएजेंट पे ज़्यादा ध्यान देना। क्लियर है, चलो चलो Method of Preparation तो काफ़ी ज़्यादा इजी है और वो मैं आपको बहुत अच्छे से समझा, एकदम क्लियर हो जाएगा यार, इसमें कुछ नहीं। देखो क्या है, अगर अल्केन को मैं ट्रीट करता हूँ क्लोरीन से, मतलब कोई भी हेलोजन से, तो आप वो क्या बनाएगा, अल्काइल क्लोराइड या फिर अल्काइल हैलाइड बनाएगा। ये कौन सी प्रोसेस होती है, हेलोजिनेशन। ठीक है, आओ समझते हैं बच्चों, ध्यान से देखो। हेलोजन, मैं सबसे पहले तो अल्केन ले ले रहा हूं, सी एच फोर अल्केन पहला वाला मेंबर, इसकी रिएक्शन करा रहा हूं मैं क्लोरीन के साथ, C L two. In the presence of, यहां पर क्या होता है, लाइट की प्रेजेंस में या फिर यूवी सनलाइट की प्रेजेंस में होती है ये सनलाइट। अब वहां पे एच म्यू भी लिख सकता है, ऐसे लिख देता है कभी कभी, यूवी लिखते हैं उसको, ठीक है, समझ गए। अब इसकी प्रेजेंस में होगी तो ये क्या करता है, एक हाइड्रोजन हटेगा और यहां पर क्या लग जाएगा आपके पास, सी एल लग जाएगा, ये लग जाएगा आपके पास सी एल। क्लियर है। अब बात बस ये है कि ये रिएक्शन रुकती नहीं है, कहां पे जाके रुकेगी। चलो अगर मैं एक मोल और सी एल डाल दूं, वन मोल ऑफ सी एल डाल देता हूं फिर से, तो यहां पे क्या होगा, फिर अब क्या होने वाला है, ये है, ये आपका हाइड्रोजन हटेगा, एक क्लोरीन ले जाएगा बाहर, तो माइनस एच सी एल लिख दो सबसे पहले, माइनस एच सी एल क्या बनने वाला है, हाइड्रोजन कार्बन क्लोरीन, ये हाइड्रोजन और एक और क्लोरीन, ऐसा। तो ये क्या हो गया आपका डाइहेलाइड। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, पहला वाला है मेरा मोनोहेलाइड, इसको बोलेंगे मोनोहेलाइड।
इसको क्या बोलूंगा मैं, डाई हैलाइड, डाई हैलाइड, ठीक है। तो प्राइमरी नहीं लिखते हैं, प्राइमरी सेकेंडरी में आप सोचोगे कि सर दो कार्बन से नहीं जुड़ा है, तो इसको मैं लिख दे रहा हूं मोनोहैलाइड और डाई हैलाइड, डाई और ये आपका मोनो, सही है, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, रुकेगी ही नहीं, फिर से one mole of C L two डल जाएगा, one mole of C L two, तो क्या होगा, यहां से ये हेलोजन हाइड्रोजन उठा और फिर से एक क्लोरीन के साथ चला गया, तो फिर से लिख दो minus H C L, minus H C L, ठीक है। क्या बनेगा देखो, यहां पर आपका क्लोरीन जुड़ेगा, ये कार्बन है, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन और एक हाइड्रोजन बचा हुआ है अभी भी। फिर से क्या होगा, एक मोल और, वन मोल ऑफ क्लोरीन, फिर से क्या होगा, वही कहानी, क्या होगा, ये वाला H जो है ये निकल जाएगा बाहर, ये वाला H बाहर निकल गया। अब क्या बनेगा फिर, फिर बना दो चार, C C C C, तो ये क्या बना मेरा, ये बना मेरा टर्शरी, टर्शरी कह रहा हूं, इसको बोलेंगे ट्राई हैलाइड, ट्राई हैलाइड, हैलोफॉर्म, हैलोफॉर्म, ठीक है। ये क्या है मेरा, टेट्रा हैलाइड, टेट्रा हैलाइड, ऐसे बनता है भाई, ऐसे बनता है। समझ में आ गया इतना अच्छे से, ठीक है। क्या क्या हो रहा है यहां पे, अगर मैं किसी भी अल्केन का क्लोरिनेशन या फिर हेलोजिनेशन करता हूं, ठीक है, एच म्यू की प्रेजेंस में कर रहा हूं, सनलाइट की प्रेजेंस में, तो ये रिएक्शन रुकती ही नहीं है, एंड पे रुकती है। अब इससे ज्यादा तो करा नहीं सकता, कार्बन के सब बॉन्ड भरे हुए हैं, अब पांच तो बनेंगे नहीं, तो ये आपका लास्ट बनता है, इसको क्या बोलते हैं, C C L four, carbon tetrachloride, ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड। समझ में आ गया, क्लियर है, ऐसे लिख सकते हो। पीछे मैंने आपको क्या बताया था, टेट्राक्लोरोमीथेन, ये बताया था ना मैंने पीछे आपको, ये वाला, ये वाला टेट्राक्लोरोमीथेन, इसको बोलते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड, दोनों बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये आपका एक प्रोसेस हो गई। अब सर मुझे नहीं जाना वहां तक, मुझे यहां पे जाना ही नहीं है, मुझे सिर्फ एक बनाना है और ये सारी की सारी प्रोसेस जो है मुझे ब्लॉक करनी है। तो मैं क्या करूंगा, आपको सिर्फ एक चीज करना पड़ेगा, आप क्या करना, यहां पे अल्केन का कंसंट्रेशन जो है, concentration of alkane, concentration of alkane काफी ज्यादा हाई ले लेना, then आपका क्लोरीन, then chlorine. तो इससे क्या होगा ना, इससे ये होगा कि आपकी जो फर्दर, फर्दर यहां पर क्या हो रहा है, ये chlorination, further chlorination stops, या फिर फर्दर हेलोजिनेशन क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी, ब्लॉक हो जाएगा ये वाला। टू ब्लॉक इतना ज्यादा chlorination, to block this much of chlorination, ठीक है, you can add this, this much amount of alkane या फिर हाई अमाउंट ऑफ अल्केन। समझ में आ गया, ठीक है। तो ये आपको बस इतना याद रखना है और कुछ ज्यादा याद रखना है। अब यहाँ पे ब्रोमीन भी ऐसे ही जोड़ सकते हो। अब लेकिन ध्यान से सुनो, अगर आपने आयोडीन जोड़ा, आयोडीन का ट्राई किया, ठीक है, तो कैसे बताऊं, इससे बताता हूं। देखो ऐसा सी एच फोर और इसकी रिएक्शन मैं आई टू के साथ करा रहा हूं, तो यहां पर देखो आपका बनता क्या है, सेम रिएक्शन होगी, ऐसे बनाएगा एच कार्बन, यहां एच, यहां आई और यहां एच। जैसे अपना क्या निकल रहा था, H C L, H C L बाहर हो रहा था, यहां पे क्या निकलेगा बाहर, एच आई जोड़ेगा। अब एच आई जो है ना, इसको वापस से एस में बंदे बदल देगा, एच आई जो है वो वापस इसमें बदल देगा। क्यों? क्योंकि ये बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, सामने वाले को क्या कराता है, ऑक्सीडाइज कराता है। ये क्या है, एक good reducing agent, reducing agent है ये, ठीक है। तो ये वाली रिएक्शन ऐसे पॉसिबल ही नहीं होती है, आपको हमेशा एक यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा कैटलिस्ट, जिसको मैं बोल सकता हूं एच आई ओ टू या फिर ओ थ्री। यहाँ पे आपको concentration, concentrated H two, H N O three लेना पड़ेगा, ठीक है, तब ही जाके आपकी क्या होगी, ये वाली रिएक्शन प्रोसीड होगी, वरना नहीं होगी। याद रखना ये बात, ठीक है। क्यों? क्योंकि H I is a very good reducing agent, तो ये फर्दर इसको क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा, फर्दर इसको रिड्यूस कर देगा, तो नहीं होगी प्रोसेस। तो इतना बात को ध्यान रखना और फिर ही रिएक्शन को प्रोसीड करना। क्लियर है, समझ में आ गया? चलो अब थोड़ा आगे चलते हैं। अब देखो फ्रॉम अल्कोहल, ये रिएक्शन भी आप जानते हो, मुझे बहुत अच्छे से पता है। देखो अल्कोहल से मुझे क्या करना है, वापस से आपको हेलोजन बनाना है ना, हेलोजन ही जोड़ना है, तो कैसे कर सकते हो आपको पता है, ध्यान सुनना, मैं जैसे ही बनाऊंगा आप फट से बना देना। देखो alcohol can be converted by alkyl halide by reaction of thionyl chloride, मतलब S O C L two हो सकता है आपका, फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड, फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड और फॉस्फोरस ट्राइब्रोमाइड, ठीक है। तो ये सारे के सारे रिएजेंट हैं, इनको भैया अच्छे से लिख लो, तो ऊपर लिख देता हूं तो अपने पास आगे भी जगह होगी, ठीक है। पहला रिएजेंट्स, इन रिएजेंट्स को अच्छे से याद रख लो। पहला तो S O C L two, most important, most most important, ठीक है, ये डार्जन्स प्रोसेस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थायोनिल क्लोराइड। फिर पी सी एल थ्री, फिर पी सी एल फाइव और फिर आपका P B R three, P B R three, P B R five यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता है, P I three, P I five exist नहीं करते हैं, ठीक है, मतलब वो स्टेबल नहीं होते हैं। समझ में आ गया? तो ये रिएजेंट जो है इनको भैया रट लो अगर रटना चाहो तो। अब कैसे होगा, पहला मैं आपको एक बताता हूं H two S O four की मदद से, बहुत मजेदार है यार। देखो अल्कोहल होता है ना, अल्कोहल क्या होगा, एग्जाम्पल ले लेते हैं अपन, सी एच थ्री ऑक्सीजन और यहाँ एक हाइड्रोजन होगा।
ये होगा, ठीक है। और इसको नहीं लेते हैं तो अपन थोड़ा टफ ही बना लेते हैं इसको, ठीक है। कैसे बनेगा ध्यान से देखो, ऐसा होगा कि C H three C H, यहां पर भी सी एच थ्री ले लो, ये सी एच है, यहां पर सी एच टू और ओ एच है, ऐसा lone pair lone pair lone pair lone pair. अब मैंने लोन पेयर अगर बनाया है तो कुछ ना कुछ होने वाला होगा, ठीक है। अब इसकी रिएक्शन अगर मैं करा रहा हूं H two S O four की मदद, H two S O four की प्रेजेंस में कंसंट्रेटेड, क्या देगा ये, H plus देगा, बहुत प्यारा। अब ध्यान से देखो बच्चों, इतनी ध्यान से पढ़ते आ रहे हैं अपन, यहां पे H plus दे रहा है तो यहां पर हो जाएगा इसका प्रोटोनेशन, हो गया प्रोटोनेशन, ठीक है। आप H two S O four H C L भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। H two S O four H C L, तो क्या होगा, प्रोटोनेशन होगा। प्रोटोनेशन हो जाने के बाद आपको कंपाउंड कैसा दिखेगा, बिल्कुल यूं दिखेगा, सही कह रहे हो, C H three C H, यहां पर सी एच थ्री, ठीक है, ये सी एच टू है, बहुत प्यारा, ये ऑक्सीजन के ऊपर दो हाइड्रोजन हो गए, कैसा दिखेगा, ऑक्सीजन हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, ये हो गया प्लस, हो गया प्लस। तो ये क्या करता है, ये ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन लेके निकल जाता है बाहर, मतलब माइनस एच टू ओ बन गया, बाहर आया हो गया ना। और जैसे ही ये निकला तो यहां पर बन गया आपका कार्बोकैटायन, राइट। कार्बोकैटायन अगर बन चुका है तो अब क्या होगा, स्टेबिलिटी के ऊपर जाना पड़ेगा। स्टेबिलिटी के ऊपर बगल वाले के पास एक हाइड्रोजन है, तो सबसे ज्यादा स्टेबल क्या होता है, हाइड्राइड शिफ्ट या अल्काइल शिफ्ट। बहुत प्यारा हाइड्राइड शिफ्ट तो करा दो। जैसे ही हाइड्राइड शिफ्ट कराएगा, ठीक है, तो कैसा बनेगा, सी एच थ्री, यहां पर सी, ये प्लस आ गया, यहां सी एच थ्री और ये आपका सी एच थ्री। अब ये जो क्लोरीन बचा, H तो जुड़ चुका है इससे, H तो जुड़ गया इससे, ये तो मीडियम था, Cl बचा ना, तो ये Cl को आके जोड़ दो, ये क्या बन जाएगा, क्लोरीन आएगा, क्लोरीन आएगा, इसके ऊपर डायरेक्ट आके अटैक करेगा तो बन जाएगा आपके पास C H three single, C के ऊपर फिर से सी एच थ्री, ये वाला प्लस हट गया, क्लोरीन लग गया और ये सी एच थ्री, ऐसे, ठीक है, समझ गए। तो ये एक प्रोसेस होती है, ऐसे आप बना सकते हो। क्लियर हो गया ना, समझ में आ गया ये। अब दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है जिसके, वो ये लिख लो। पहला तो H two S O four बन चुका है, ठीक है। जब भी, जब भी alcohol plus H two S O four होगा तो यहां पे कौन सी प्रोसेस होगी, डिहाइड्रेशन प्रोसेस, डिहाइड्रेशन प्रोसेस होगी, डिहाइड्रेशन, ठीक है। तो ये I D I नहीं आएगा, लगा लेना। सेकंड, डिहाइड्रेशन तो होगी होगी, क्या होगा यहां पे, कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन, कार्बोकैटायन फॉर्मेशन होगा। और अगर कार्बोकैटायन फॉर्मेशन हो गया तो always focus on rearrangement, always focus on rearrangement, ठीक है, बिना उसके बिल्कुल भी ट्राई मत करना आगे रिएक्शन करने का। ओके चलो अब तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट क्या है, फिर उसके बाद अटैक करोगे आप किसका, क्लोरीन का। अब तीसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट ये है कि यहां पर अगर टर्शरी एंड सेकेंडरी अल्कोहल होता, tertiary and secondary alcohol do not, do not give alkene, oh sorry क्या नहीं देता है आपका ये अल्काइल हैलाइड, अल्काइल हैलाइड। इसका रीजन क्या है आप मुझे बताओ। चलो दिमाग लगाते हैं साथ में, आ जाइए साथ में दिमाग लगाएंगे। ये आपका कार्बन है, टर्शरी बना लो डायरेक्ट OH, यहां पे क्या है आपके पास CH3, ये भी CH3 होगा और ये भी CH3 होगा। और अगर मैंने यहां से डाल दिया H2SO4 तो यहां पे क्या होता है, डिहाइड्रेशन तो होता है लेकिन अल्फा बीटा एलिमिनेशन होता है, याद रखना ये बात, ठीक है। क्या होगा, यहां से ये OH निकला, ये H निकला बाहर, और क्या बन जाएगा फिर CH2 double bond carbon, ये आपका CH3 और ये आपका CH3। अब कई लोग बोलेंगे सर यहां पे आप बना दो HBr के साथ रिएक्शन करा दो तो ब्रोमीन बन जाएगा। देखो यहां पे आपका ब्रोमीन बनता तो है, ब्रोमीन जो है वो बनता तो है लेकिन एकदम माइनर क्वांटिटी में बनता है। किसमें बनेगा, माइनर प्रोडक्ट बनता है ये, और माइनर प्रोडक्ट से मुझे लेना क्या, ये क्या बनता है मेरा मेजर प्रोडक्ट बनता है, ठीक है। माइनर प्रोडक्ट से मुझे क्या लेना देना, तो यहां पे याद रखना अगर आपने टर्शरी का करा दिया और सेकेंडरी का करा दिया तो आपको वहां पर अल्कीन का फॉर्मेशन मेजर मिलेगा और माइनर मिलेगा आपको किसका, अल्काइल हैलाइड का। तो जो मुझे चाहिए है वो मुझे इतना सा मिलेगा तो मैं क्यों कराऊंगा रिएक्शन, सिंपल सी बात है ना। तो ये आपका यही वाला पॉइंट जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Secondary and tertiary alcohol do not give alkyl halide on reaction with, on reaction with, ये भी लिख लो, on reaction with, on reacting with H2SO4, और जैसे आपके रिएजेंट होते हैं HCl, HBr, जो जोड़ना हो वो सब। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। ये तो एक प्रोसेस थी, अब दो और बची अपनी PCl5, PCl3। चलो अपन उसको देखते हैं। देखो अब अगर PCl5 है या फिर PCl3 है तो क्या होने वाला है, बहुत सिंपल सा है, ROH ले लो, ROH, ठीक है। इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूं, मान के चलो आपका PCl5, PCl3 है अभी, ठीक है। इसकी रिएक्शन होगी, कैसे होगी वो मैं आपको बताता हूं, ध्यान से देखना, ठीक है। यहां पे अब आपका बनता क्या है, पी आर और ये सी एल, ये तो बन जाएगा आपका डिजायर्ड प्रोडक्ट, अल्काइल हैलाइड है ये, ये बन जाएगा। साथ ही साथ आपका निकल जाता है H3PO3, ऐसा H3PO3, ये कैसे निकलेगा, अरे देखो इधर, ये क्या है, ROH, ये ओ एच एक और मोल होगा, ये एक और मोल होगा। किसके साथ जुड़ रहा है? PCl3 के साथ। तो तीन क्लोरीन इससे जोड़ दो डायरेक्ट Cl से, तो क्या हो जाएगा? तीन मोल है ना, तो तीन मोल ऑफ RCl बन गया। और यहां पे क्या दिख रहा है आपको, देखो एक P, एक P, ये H3O3, ठीक है, ये क्या बन रहा है आपको? PH3PO3, H3PO3 बन रहा है, ठीक है, यहां पे आपका ये बन गया। क्लियर है? तो ऐसे निकल जाती है चीजें। सिमिलरली आप देखो अगला वाला भी यार, अरे बहुत इजी है, मैं बोल तो रहा हूं, ध्यान से समझोगे तो इजी है। अब अगर ROH है और यहां पे हो रहा है PCl5, अब कंसंट्रेशन ज्यादा है क्लोरीन का, याद रखना, ठीक है, तो क्लोरीन भी निकलेगा साथ में, है ना, क्लोरीन जो है आपका यहाँ पे ज्यादा दिख रहा है, तो क्या निकलता है देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपका बनता है आर सी एल तो बनेगा ही बनेगा, कुछ भी हो जाए आर सी एल नहीं छूटेगा, आर सी एल तो बनता ही बनता है, यहाँ पे POCl3 बनेगा, ठीक है, यहाँ पे क्या बन जाता है आपका POCl3 बनेगा, तो प्लस POCl3 बनेगा ही बनेगा, और यहाँ पे HCl बाहर हो जाएगा, बस ऐसे, ठीक है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, इतना याद रखना है कि PCl5 PCl6 से बन रहा है। सिमिलरली किसके होगा आपके साथ, देखो ट्राइब्रोमो के साथ हो जाएगा, PBr5 जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, स्टेबल नहीं होता है तो वो नहीं बनता है। क्लियर हो गया ना, इतना समझ में आ गया। अब एक और next, ROH plus SOCl2, तो याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। इसकी रिएक्शन होती है पायरिडीन की प्रेजेंस में। किसकी प्रेजेंस में? सही सुना, पायरिडीन, पायरिडीन की प्रेजेंस में क्या बनता है? बिल्कुल सही, RCl तो बनेगा ही सर बनेगा, प्लस SO2 gas निकल जाती है और HCl gas निकल जाती है, ऐसे, ठीक है। तो ये वाली रिएक्शन काफी ज्यादा प्रेफर्ड होती है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। इस रिएक्शन का नाम होता है डार्जन रिएक्शन, डार्जन्स रिएक्शन। अब सर इंपॉर्टेंट क्यों है, प्रेफर्ड क्यों है? क्योंकि जो चीज मुझे चाहिए है वो तो मुझे मिल गई। ओ हो हो, वाओ अर्पित सर, यहां पे क्या बना है? RCl बना है। जो चीज मुझे चाहिए है वो तो मुझे मिल गई, बाकी की जो मुझे नहीं चाहिए तो मुझे उनको एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी निकालने के लिए, वो तो अपने आप ही गैस बना के निकल गए, ठीक है। तो ये क्या है? SO2 gas है, ये है SO2 gas, ये है HCl gas. तो रिएक्शन होते जाएगी, ये गैस के फॉर्म में उड़ते जाएंगे, जो भी मुझे मिलेगा ये मिलेगा, ठीक है। तो ये क्या है मेरा डिजायर्ड प्रोडक्ट, डिजायर्ड प्रोडक्ट, ठीक है। और ये सारी की सारी क्या बना रही हैं? ये गैसेस हैं, और गैसेस उड़ जा रही हैं, और यही तो मुझे चाहिए, काम की चीज बच जाए बाकी का उड़ जाए, ठीक है। इसीलिए ये क्या होती है, डिजायर्ड होती है, मेहनत नहीं करनी पड़ रही है ना, काम की चीज बस बच पा रही है। समझ में आ गया, ठीक है। सेम जैसे देखो अपन सर तो पी बी आर फाइव का करूंगा तो आपका क्या, पी बी आर थ्री का करूंगा तो आपकी ब्रोमीन बन जाएगी, ठीक है, तो अल्काइल ब्रोमाइन हो जाएगा, वो ब्रोमाइड बन जाएगा, ठीक है, ब्रोमो अल्केन बन जाएगा। सर आयोडीन बनाने के लिए क्या करें, तो आयोडीन बनाने के लिए आगे प्रोसेस होती है बच्चों, ध्यान से देखो, वो भी बहुत ईजी है, कुछ नहीं करना है, सेम आपको लेना है। कैसा बनेगा, आर ओ एच ले लो, इसके रिएजेंट थोड़े अतरंगी से होते हैं, ध्यान से देखना। एक आप ले सकते हो ऐसा के आई की प्रेजेंस में plus H two S O four, दूसरा आप ले सकते हो फिर से के आई की प्रेजेंस में, बस एसिड बदल दो, ठीक है, H two P O four ले लो, ठीक है, तो H two P O four ले लो, तब ये बनेगा। और एक और ले सकते हो अगर आपको रिएक्शन करानी है एच आई की प्रेजेंस में, प्लस यहां पे क्या होता है H two P O three होता है, बस बनेगा सब सेम, बनेगा सब सेम। क्या बनेगा, आर आई, ये बनेगा आपके पास आर और आई, इसको क्या बोलते हैं, आयोडो अल्केन। यहां पे भी क्या बनेगा, आर और आई, क्या बनेगा, आयोडो अल्केन, बॉन्ड है ये, ठीक है। और यहां पे भी क्या बनेगा, आर और आई, क्या बना, आयोडो अल्केन। निकलती चीजें अलग अलग हैं, यहां पे निकलता है वाटर, ठीक है, यहां पे आपका निकलता है के एच, के एच पी ओ फोर, ठीक है, एक एच बदल जाता है यहाँ पे के के साथ, तो के एच पी ओ फोर ये निकलता है। और यहाँ पे आपको दिख रहा है जो एस ओ फोर है तो वही निकलता है, ज्यादा कुछ नहीं निकलता, ठीक है। बस इतना याद रखना है कि आयोडो के लिए आपके रिएजेंट जो है वो अलग होते हैं, तो रिएजेंट पे फोकस करिए, कहीं ना करिए, ठीक है। तो यहां पे लिख दे रहा हूं reagents, reagents for iodination, for iodide, alkyl iodide. क्या होगा, पहला K I plus H two S O four, दूसरे में सेम रखो के आई को, एसिड बदल दो, क्या हो जाएगा आपके पास, कौन सा है, H, H two P O four. Third में आपका क्या है, आपको ये है H I plus H two H three P O three, बस एक एक बदल देना, ये एच बढ़ा देना, पी ओ ऑक्सीजन कम कर देना, ठीक है, जब भी अपन एच आई ले रहे हो तो समझ में आ गया। तो ये चीजें आपको लेनी है, और क्या ही दिक्कत है, समझ गए ना। तो ये आपको चीजें लोगे तो आपका ये बन जाएगा, क्लियर है, ठीक है। तो ये अल्कोहल के साथ की रिएक्शंस हो गई, ठीक है। चलो अब थोड़ा और आगे चलते हैं। आप अल्काइल हैलाइड जो है वो हेलोजन एक्सचेंज से भी बना सकते हो। कैसे बनते हैं चीजें, ध्यान से देखना। यहाँ पे पहली रिएक्शन है फिंकलस्टीन रिएक्शन, जो कि आपके एनसीईआरटी में भी गिवन है, बहुत ईजी होती है। रिएजेंट बस थोड़े से अतरंगी है, बाकी सब ईजी है। देखो क्या लिखा है, halogen exchange method in which Cl group और Br group is replaced by I group To give iodo alkane और alkyl iodide as a major product. देखो भैया यहाँ पर क्या हो रहा था, हम आयोडाइड बना ही नहीं पा रहे थे इतने टाइम से, तो आयोडाइड बनाने के लिए कुछ प्रोसेस होती है जिसको अपन हेलोजन एक्सचेंज बोलते हैं। क्या होगा, नाम से ही समझ में आ रहा है, हेलोजन एक्सचेंज होंगे। बहुत अच्छे। देखो यहाँ पे क्या है, आर सी एल ले लो अगर चाहो तो, सी एच थ्री, यहाँ पे एक क्लोरीन ले लेता हूँ, आर सी एल हो गया, ठीक है। इसकी रिएक्शन मैं कराता हूं मेटल आयोडाइड के साथ, क्या है ये, सोडियम आयोडाइड। क्लियर है। यहां पे ध्यान से देने वाली बात है आपके क्या सॉल्वेंट, तो ये होता है एसीटोन की प्रेजेंस में, या डीएमएफ ले लो या डीएमएसओ ले लो। ये क्या है, डाइमिथाइल फॉर्मामाइड, ठीक है। ये क्या है आपके पास, डाइमिथाइल, डाइमिथाइल फॉर्माइड। ये क्या है, डाइमिथाइल सल्फॉक्साइड, डाइमिथाइल सल्फॉक्साइड। आपके कुछ नहीं है, सॉल्वेंट ही है। अगर ये चीज आपको दिख जा रही है कहीं पर भी, आपको कुछ नहीं करना है, इस आई को इसके साथ बिठा देना है, ये वाला जो आई है इसके साथ बटा देना है और इसको बाहर निकाल देना है। क्या ही बचा यार, सब तो निकल गया। देखो सी एच थ्री ये जुड़ गया आई प्लस निकल जाएगा एन ए सी एल। तो आपको दिख रहा है ना कि यहाँ पे क्या हो गया, देखो ये आयोडीन, ये क्लोरीन, यहाँ पे क्या था, ये वाला आयोडीन और ये क्लोरीन, तो हो गया ना, ये बोल सकता हूं ना हेलोजन एक्सचेंज हो गए, हेलोजन एक्सचेंज हो चुके हैं। यहाँ पर भी सेम दिख रहा है, क्लियर है। क्लोरीन इसके साथ था, अब इसके साथ है, आयोडीन इसके साथ था, अब इसके साथ है। यही तो दुनिया की रीत है, जो जिसके साथ है वो दूसरे के साथ हो जाता है, समझ गए ना। ये इसको बोलते हैं एसीटोन की प्रेजेंस में, ये डीएमएफ और डीएमएसओ की प्रेजेंस में। क्लियर है, इतना बस याद रखना है। और एक छोटी सी चीज याद रखना है आप सभी को कि ये होती है आपकी S N two reaction, S N two reaction, ठीक है। ये सब रिएक्शंस क्या होती हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत डिटेल में बताने वाला हूं, तो वो अपन अच्छे से देखेंगे। न्यूक्लियोफाइल से चलेंगे फिर आगे जाएंगे। क्लियर है। इसके ही जैसी एक सॉर्थी रिएक्शन होती है। सॉर्थी क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि यहां पे सॉर्ट्स रिएक्शन होती है, यहां पे फ्लोरीन को जोड़ा जाता है। क्या है देखो यहां पे अल्काइल क्लोराइड और bromide react with a metallic fluoride such as, ऐसा दिख रहा है, ठीक है, AgF, H G, H G two F two, C O F two and S B two, to form alkyl fluoride. Same reagent, same कुछ नहीं करना आपको, क्या करना है बस आर सी एल ले लो, आर बी आर ले लो, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे C H three C L ले लो, या फिर C H three B R ले लो, जो चाहो वो ले लो, ठीक है। इसकी रिएक्शन अगर हो रही है, प्रेजेंस मैटर करता है बच्चों, H G two F two की प्रेजेंस में ये कहीं पर दिख जाए, ए जी एफ दिख जाए, सिल्वर फ्लोराइड दिख जाए, या फिर सी ओ एफ टू दिख जाए, ये भैया कार्बोनाइल मत समझ लेना, ठीक है, वरना इसको कार्बन मोनोऑक्साइड समझ लो, ठीक है। या ये दिख जाए, या फिर आपका दिख जाए एफ बी एफ थ्री, जो सबसे ज्यादा कॉमन है वो मैं हाईलाइट कर देता हूं, जो आपको दिख सकता है, H G two F two, S B F three और ये ए जी एफ, ये कॉमन है, ये इतना कॉमन नहीं है, ठीक है। तो ये आपको पूछ सकते हैं एग्जाम में। अब जैसे ये दिख जाएगा क्या बना दोगे, आर और एफ लगा देना, इसको क्या बोलते हैं, फ्लोरोअल्किन, फ्लोरोअल्किन, या फिर यहां पे क्या बोल सकता हूं, अल्काइल फ्लोराइड, अल्काइल फ्लोराइड। ये एकदम सिंपल सा यार, ये तो एनसीईआरटी में भी है, सेम आपसे क्या फॉलो करेगा, एस एन टू फॉलो करेगा, ठीक है, समझ में आ गया। अब इसको सॉर्ट्स क्यों बोल रहा हूं मैं, वैसे तो आपके साइंटिस्ट का नाम है, सॉर्ट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि फ्लोरीन स्वार्थी है। स्वार्थी क्यों है, क्योंकि देखो खुद बैठ गया उसको भगा दिया, तो ये स्वार्थी है, तो जैसे चाहो वैसे याद कर सकते हो, हेलोजन एक्सचेंज में ये आता है, ठीक है, समझ में आ गया। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं हुंसडिकर, तो उसमें और मजा आएगा। देखो हुंसडिकर रिएक्शन काफी ज्यादा सिंपल है, बहुत सिंपल है, बस हीट करना है और कोई ज्यादा रिएजेंट नहीं है। देखो यहाँ पे क्या होता है, A silver salt, the silver salt of carboxylic acid react with halogens to give unstable intermediate which readily decarboxylate thermally to yield alkyl halide. ये इतनी बड़ी बात क्या है, अपन को क्या समझना है, छोटी सी चीज, ध्यान से देखो। अगर कार्बोक्सिलिक एसिड कैसा लिखता हूं, C H three C double bond O, बस यही है। अरे नहीं सर, ये तो कीटोन टाइप का बना रहे हो आप, एच लगा दोगे एल्डिहाइड बन जाएगा। कार्बोक्सिलिक कैसे बनता था, ओ लगाओ और एच लगाओ। अब उसने बोला है सिल्वर सॉल्ट है तो एजी लगा दूं, सोडियम सॉल्ट होता तो सोडियम लगाता। देखो यहाँ पे ये प्लस ये माइनस, इसकी रिएक्शन करा रहा हूं मैं, किसके साथ करा दूं बताओ, इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूं ब्रोमीन के साथ, तो ये हो गया ब्रोमीन बी are to ऐसा। ओके, तो ये मुझे क्या देता है, ये मुझे डायरेक्ट देगा कैसा, सी एच थ्री और बी आर, साथ ही साथ सी ओ टू बाहर, ऐसा। कैसे हो गया, सोच पाए कैसे हो गया, ये इतना बुरा प्रोडक्ट कहां चला गया? तो अब वो मैं आपको समझाता हूं, ध्यान से देखना भैया, बड़ा मजा है यार। देखो मैकेनिज्म में ना, मैकेनिज्म में बहुत मजा आता है जब बॉन्ड इधर उधर होता है। ध्यान से देखो क्या होगा, मैकेनिज्म, मैकेनिज्म बोलता है कि ये ले लो, सबसे पहले तो रिएक्शन कराओ C H three C double bond O, ये आपका ओ है, नेगेटिव होगा, ये ए जी है, ये प्लस होगा, plus B R B R लगा लो, बी आर और बी आर, ये बी आर इसके ऊपर अटैक करेगा। सबसे अच्छी चीज दिख रही है मुझे, ध्यान से देखो, ए जी ये बी आर, तो ए जी बी आर बाहर हो गया, ए जी बी आर बना, ये बाहर, ठीक है, बन सकता ना ये तो AgBr बन गया। तो अब मुझे क्या बचा, देखो मुझे दिख रहा है CH3, C के ऊपर डबल बॉन्ड, ऑक्सीजन, और एक ऑक्सीजन ऑलरेडी है उसके पास, और ये Br। अब इस Br को ना बहुत छोटा फील हो रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि इसके फ्लोरीन चाचा के घर से आया है, और फ्लोरीन चाचा जो है वो काफी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, काफी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो ये ब्रोमीन कहता है तो एक काम करो ऑक्सीजन, ये इसके साथ गेम खेलता है ब्रोमीन। ब्रोमीन कहता है ऑक्सीजन मुझे अपना बॉन्ड दे दो, मुझे अपना इलेक्ट्रॉन दे दो। तो ऑक्सीजन ऐसा खड़ा है, कह रहा है कि तू जानता है मैं कौन हूं? वो कहता है नहीं। तो कहना अपने चाचा से पूछ, क्या दादा से। तो वे वो बोलता है ऑक्सीजन कि I am the second most electronegative element in periodic table, ठीक है, आपके दादाजी के बाद। तो ये ऑक्सीजन कहता है कि जाओ अब तुम। तो ये ब्रोमीन कहता है एक काम करो, मुझे मेरा इलेक्ट्रॉन दे दो, मुझे गलती रियलाइज हो गई, और आप अपना इलेक्ट्रॉन रख लो। तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर हो रही है होमोलाइसिस। मतलब क्या हो रहा है, यहां से बॉन्ड इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाने के कारण फॉर्मेशन ऑफ क्या होता है, हेट्रोलाइसिस में क्या हो रहा था, प्लस माइनस, हीमोलाइसिस में क्या होता है, बिल्कुल रेडिकल्स। तो यहां पे क्या बन जाएगा, C H three C double bond O, ये ऑक्सीजन, ये रेडिकल बन गया रेडिकल। तो यहां पे ये रेडिकल जैसे ही बनता है, सबसे अच्छा लीविंग ग्रुप आपको दिख रहा है ये वाला, क्या निकल जाता है यहां से, CO2 बाहर हो जाता है, और ये छोड़ जाता है आपके पास क्या, ये बच जाती है आपके पास CH3 radical, ऐसे CH3 radical. Clear, समझ गए। अब ये Br बाहर घूम रहा है, ऐसे समझ लो। वैसे तो क्या होता है, एक मोल ऑफ दिस रिएक्शन करता है ये वाला, एक मोल इसका रिएक्शन करता है, ठीक है, इसके साथ, तब जाके ब्रोमीन बनता है। लेकिन ऐसे समझ लो ये ब्रोमीन जो है वो बाहर हो गया था, ब्रोमीन बाहर हो गया तो वही ब्रोमीन आया इसके साथ जुड़ गया, तो ये रेडिकल रेडिकल, तो यहां पे क्या बन गया, CH3Br बन गया। तो ऐसे रिएक्शन होती है, ठीक है। आपको याद क्या रखना है कि हुन्सडेकर रिएक्शन में सबसे पहले तो हीमोलाइसिस होता है और रेडिकल का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। हुन्सडेकर रिएक्शन में सबसे पहले क्या हो रहा है, यहां पे हो रहा है आपका होमोलाइसिस। हीमोलाइसिस तो आपका ब्लड का टूटना होता है, है ना, होमोलाइसिस हो रहा है, होमोलाइसिस, और यहां पर रेडिकल का फॉर्मेशन हो रहा है, रेडिकल फॉर्मेशन हो रहा है, समझ गए, रेडिकल का फॉर्मेशन और होमोलाइसिस हो रहा है, समझ में आ गया इतना, ठीक है। फिर आपका ब्रोमीन आके जुड़ रहा है, चला मामला बहुत प्यारा, ठीक है, समझ गए। अब दो तीन कंडीशंस को याद रख लो। पहला, यहां पे हो रही है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, ये आपका क्या है, free radical mechanism, free radical mechanism, रिएक्शन पहले कौन सा करेगा? प्राइमरी, फिर सेकेंडरी, फिर टर्शरी करेगा। और एक और चीज यहां पर क्या हो रहा है? Reduction of, reduction in carbon chain. ये क्या नया आ गया सर? अरे ध्यान से देखो ना भैया, इधर ध्यान से आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। यहाँ पे टोटल कितने कार्बन थे? दो कार्बन थे, एक ये कार्बन और ये दो कार्बन। रिएक्शन हो रही है, रिएक्शन हो गई, क्या बन गया? एक कार्बन। क्या बचा? एक कार्बन। तो दो से एक पे आ रहे हो तो क्या हो रहा है? रिडक्शन ऑफ कार्बन हो रहा है ना, समझ गए? ठीक है, अगर मैं तीन कार्बन लेता तब दो बचते, क्योंकि ये पूरा का पूरा निकल जाता है। ये जो आपको दिख रहा है ना, कौन सा वाला? ये वाला, तो हाईलाइट कर देता हूं ऐसा। ये जो है ये पूरा का पूरा निकल गया। जब ये पूरा ही निकल गया तो बचा एक ही कार्बन, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं? रिडक्शन इन कार्बन चेन हो गई। समझ गए? क्लियर है? तो ये होती है आपकी हुन्सडिकर रिएक्शन। अब चलते हैं अपन डायरेक्ट Physical Properties के ऊपर, जिसमें आपको सिर्फ दो तीन चीजों को ध्यान रखना है। पहला, पहला क्या है कि कार्बन और कार्बन पांच तक, कार्बन नंबर पांच तक, कार्बन नंबर एक से लेकर कार्बन नंबर पांच तक अल्काइल हैलाइड जो होते हैं वो गैस होते हैं, बाकी लिक्विड होता है, ये सॉलिड होता है। ये सब चीजें एकदम कॉमन सी हैं, इसलिए मैं नहीं बताया था। फ्लोरीन, क्लोरीन एंड आयोडीन क्या होते हैं? हेलोजन्स होते हैं। मॉलिक्यूलर वेट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर। जितना ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट उतना ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। ये सारे के सारे क्या होते हैं? हेलोजन्स होते हैं। और इनकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर है फ्लोरीन, क्लोरीन, बीआर और ये आपका आयोडीन होता है, ठीक है। और अगर मैं देखूं तो नीचे अगर मैं जाऊंगा तो यहाँ पे क्या हो रहा है? एटॉमिक वेट बढ़ रहा है, एटॉमिक वेट बढ़ रहा है। और ऊपर आऊंगा तो यहाँ पे क्या हो रहा है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है। ओके, समझ गए। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट, मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा तो यहाँ पे क्या होगा? Inversely proportional to the boiling point. एक मिनट, ये डबल डबल है, है ना, ये डबल डबल है। यहाँ पे क्या होता है, जितना ज्यादा अगर आपका क्या है, इसको ऐसे नहीं लिखना, ऐसे लिखना, अगर आपकी चेन ज्यादा है, ठीक है, या फिर मैं ऐसे लिखूं, अगर आपका ब्रांच ज्यादा है, अगर आपकी ब्रांच्ड है चेन, ठीक है, ब्रांच चेन है, तो ब्रांच चेन में क्या होता है, वो सरफेस एरिया कम हो जाता है। सरफेस एरिया कम हो जाएगी तो आपके जो बॉइलिंग पॉइंट है वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ऐसे समझ लेना, जितना ज्यादा ब्रांच चेन उतनी कम बॉइलिंग पॉइंट। क्लियर है, ठीक है। और एक जो पॉइंट नया सा है, अल्काइल ब्रोमाइड और अल्काइल आयोडाइड की जो डेंसिटी है वो लेस देन क्या, हायर देन क्या होती है, वाटर होती है। और अल्काइल क्लोराइड और फ्लोराइड की जो डेंसिटी होती है वो क्या होती है, लेस देन वाटर होती है, ठीक है। एक की ज़्यादा होती है, एक की कम होती है, हायर होती है, एक की ज़्यादा कम होती है, ठीक है। जिसका देखो इनके मास ज़्यादा है ना, मास ज़्यादा तो हैवियर देन वाटर, अगर आपका क्या है, इनके मास कम है, मास कम तो लाइटर देन वाटर। तो बस इतना ही ध्यान रखना है, क्लियर है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी Physical Properties के बारे में। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। इसके जो नोट्स हैं आपको डिस्क्रिप्शन के बीच में नीचे मिल जाएंगे, वहां पे अगर आप चाहो तो बहुत अच्छे से नोट्स बना सकते हो, ठीक है। अब मैं आपसे आने वाले वीडियो में मिलूंगा और मैं मिलूंगा वहां लर्न हुआ फ्री पर बस, जब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखिए और नोट्स बनाते रहिए।